हालो स्टुडेंट्स वेलकम टू पीवियर स्टडी तो बच्चों आजा जल्दी से आपकी जैसा कि आप जानते हैं एबरी नाइट आठ बजे से आपकी एक लास होती है देखिए कैमरा बलर दिख रहा है मुझे लग रहा है तो मैं उसको थोड़ा सा क्लियर कर देता हूं और उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग और पढ़ाई करते हैं आपका जो भी चैप्टर चल रहा था उसके आगे देखिए कल आपकी 19 नंबर कलास थी न तो वह आज आपकी 20 नंबर कलास है आपका फ्रेक्शन वाला चैप्टर चल रहा है और फ्रेक्शन में हम लोग को आगे पढ़ेंगे लेकिन सभी बच्चे आज जल्दी से फटाफट वई सेखर वस्ती जी गुडिवनिंग अमन जी गुडिवनिंग सुधान सु प्रिया और कौन-कौन जड़ा वई अंकिता सिंग स्याम सुंदर पांडे और मितले सभी को गुडिवनिंग आज जल्दी से आपकी क्लास सुरू हो चुकी है यह जो मैथमेटिक्स होगी ना सभी कॉम्पटिटिव इकजाम के लिए होगी इस बात को ध्यान में रखना चलिए शुरू करें देखो पहला सवाल है क्या कहता है कि कि टू अपां थ्री थ्री अपां फाइब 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 चाहिए उसके बाद फिर अंतर का मतलब घटाना देखिए अगर जहां तक बड़ी छोटी की बात है इसका मान जो आएगा 0.666 लगभाग आएगा डट डट यह आएगा 0.6 और यह आएगा 0.6 और यह आएगा जीरो पॉइंट कितना देखो यह 8 का पाड़ा पढ़ोगे 50 म तो आठ सते चपन ज्यादा हो जाएगा आठ चांग अड़ तालिस गटाने पर दो आएगा आठ दूना सोला ऐसा ही कुछ आएगा ना क्यों यही तो आएगा ना देखो इधर साइड में इसको क्लियर कर देता हूँ जो लोगों को कंफ्यूजन हो दसमलों बढ़ा के 0 उता पाराना हो जायगा इसमें अगर बात करें सबसे चोटी भीनिकी तो कौन सी है आप सोचो जल्दी बता वाइएगे सारा सिकर का और कोई सभी उच्नाइकर जल्दी से फटा फट पार जेको इसमें सबसे चोटी विनन की अगर बात करें बच्चा तो ये होगी क्यों क्योंकि इसका मान जो है वो 0.67 लिखा जा सकता है क्योंकि 66 बार बार रिपीट हो रहा है लेकिन ये आल्रेडी सिर्फ 6.60 है बस 0.60 ठीक है इसके पिछले सभी पार्ट आप अप प्ले लिलिस्ट में जाके देखिए प्ले लिस्ट बनी है प्ले लिस्ट में सभी पार्ट है तो इसमें ये सबसे चोटी भी जाए läuft vert है दोनों का अंतर पूछ रहा है बहुत ही सिंपल है 3 बटा 5 से हमें क्या करना है फांच बटा 8 को सब चमपाचीस कितना आएगा यार यह तो बड़ा जीब सारा मुझे लग रहा है तीन बटा पांच और पांच बटा गटा के देखो और फिर बता मुझे नहीं यार पांच बटा आठ तो था क्या इसमें था ना एक मिनट रुख जा भई दो बटा तीन भी है ओ हाँ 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 ओके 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 यह रॉंग है देखो यह सबसे बड़ी भिन है यह 625 है ना मतलब 62 पैसे लग भगा यह 67 पैसे है तो सबसे बड़ा तो यह है ना हाँ सब क्या करना दो बटा थीन से घटाना है सबसे बड़ी फ्रेक्शन दो बटा थीन सबसे चोटी तीन विर्टा पांच तो दो बटा तीन से इसको घटाना है तम लोग को बतारा जल्दी से की बटा कितना आए गा एक बटा 24 आएगा कितना आएगा कि सबसे चोटी वाली विन्न कौन सी है कि यह है कि एक बटा पंद्रा इसका करेक्ट अंसर होगा ठीक है कितना होगा एक बटा पंद्रा देखो दिमाग थोड़ा सावी अजश्ट इसके पहले कलास हुई थी थोड़ा डिश्टरब चल रहा है इस वज देखो कैसे बहुत से बच्चे सोच रहे होंगे और आइसा क्यों हो रहाए इसके लिए स्वारी देखिए मैं आपको कंपेर करके दिखा दूं पहले तो फिर आपको क्लियर हो जाए इक मान यह आया है लगबग इसको में इतना मान रहा हूं दूसरा मान यह आया है और थी और यह उससे छोटा है थोड़ा लेकिन ये सबसे छोटा है कि है था बाई सेखर जी वो गढ़वड़ है तो ये तूरा पाँंच ये सब suivre ये गटा होगा आप लोक तो पांगत अर कर्णवा सब्सक्राइब लोग कोई दिक्कत नहीं है यह हो चुका है आप लोग लिख लो जल्दी से उसके बाद फिर हमागे चलते हैं देखो यार कैमरा आ सबसे बहतर हो जाएगा लेकिन थोड़ा सब्सक्राइब करना अब उसकी सेटिंग कर रहे हम लोग उसके बाद सबसाई हो जाएगा ठीक है आप देखो यहां पर ध्यान दो यह कुष्टन दिया गया था कैरा सबसे बड़ी सबसे चोटी बिनने का अंतर बताईए हमने इसमें से पहले सबसे बड़ी बिनने खोजा जो कि यह दो बटा तीन थी सबसे चोटी बिनने यह थी दोनों को घटा दिये बस हो गया उत्तर चलो अगले सवाल पर आगे बढ़ अच्छा इस लाइब में ज्यादा बच्चे क्यों नहीं आते भाई क्लास तो हर दिन चलती आठ वजे से ही चैनल पर अगला सवाल बहुत ही आसान है तुल ले बिन्ने ग्याद करना है रितेश दिवारी जी गुड इबनिंग चलिए बताईए उचीत बिन्ने का कोई एक एक बताओ आप लोग प्रापर फ्रेक्शन चलो कोई भी बताए प्रापर फ्रेक्शन का कोई एक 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 जामपल बताईए प्रापर फ्रेक्शन को हिंदी में उचीत बिन्न कहा जाता है उचीत बिन्न देखो कुईस्चन बड़ा ही अजीब सा है ऑप्शन दिये गये उन्हें सब्सक्राइब निकालना है कि सो जाता मतलब का सो जाता भई कि देखो समझो इतना टाइम कोई निस हो जाता है इतना टाइम जो सोजाय। किसे नमबर दूसरा देखो कि इद आया कि निमनलखित में से चीठ भिन्य यह तीचर भरती परिचान पूछे गए सवाल है नेमनली लिखित में उचीत पपशय है अप्सं देखो तीन बटह पांच पांच बटह चार तीन बटह पांच पांच बटह चार एक बटह ये चार बटह दो और नो बटह साथ चलो, इन में से कोई बच्चा उचीत भिन्न बताएगा उप्सन से चलो, जल्दी से आप लोग सेलक्ट करके बताओ, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ जल्दी करो भाई पहले की कलाफ नहीं देखी सेखर, तो फिर मैं क्या करूँ इसके लिए बताओ प्लेलिस्ट में सारी लिंक है, वहाँ से जाके देख लो, बिल्कुल, इसमें अगर उचीत भिन्न की बात करें तो तीन बताओ पांच है इसमें से आप सन कौन सा है, तीन बताओ पांच है, आप लोग समझ गए न, लिख लो जल्दी से अगले सवाल पर आगे बढ़ो अगला देखो क्या कहता है, बहुत ही छोटा सवाल है मैं इसको मिटा के तब उसको लिखूंगा, ठीक है, आप लोग लिख लो, देखो इसमें जिस भिन्न का हर बड़ा होगा, अन्फ छोटा होगा, वही उचीत भिन्न होती है इसमें तीन बटा पांच उचीत भिन्न है, क्योंकि तीन छोटा है, पांच बड़ा है इसमें अगर बात करें, तो पांच बड़ा है, चार छोटा है तो पांच बड़ा है, चार छोटा है, इसलिए उचीत भिन्न नहीं है यह अनुची तो नहीं या फिर इंप्रापर फ्रेक्शन यह सभी इंप्रापर हैं क्योंकि इन में सब में वैसे इस जैसे उसमें है ठीक है सब में एक ही जैसे कंडीसन है कि समझ रहो ना आप लोग चलो तो आप लोग चाहो दिनको लिख लो इसके बाद आगला सवाल देखना देखो या राज क्लास तो चल रही फिला हाल बच्चे कम है लेकिन मुझे कुछ गड़बन अगरा है अच्छा दिख रहा कोई दिक्कत तो नहीं हो रही ना चलो देखो लिखो सवाल यदि किसी भिन के अंस को बीस पर्चत कम यदि किसी भिन के अंस को बीस पर्चत कम तथा हर को दस पर्चत बढ़ा दिया जाए तथा हर को दस पर्चत बढ़ा दिया जाए तो देखो कुछ एक नया चेंजिंग हो जाता है वो चीज यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ बढ़ा दिया जाए तो भिन का मान सोला बटा पच्पन हो जाएगा मान कितना हो जाएगा भाई सोला बटा पच्पन हो जाएगा तो उस भिन का मान ग्याद कीजिए जिस भिन के अंसर हर को यह कम जादा किया गया है बताओ तो उस भिन का मान बताईए चलो भाई उस भिन का मान बताईए जिस भिन के अंसर को बीस पर्चत कम कर दिया जाए और हर को क्या कर दिया जाए दस पर्चसर बढ़ा दिया जाए चलिए बताइए आप लोग जबाब दीजिए बताइए जल्दी करिए देखो यार बच्चे इसमें ज़्यादा मतलब एक्टिव नहीं होते इसलिए मैं इसको लाइब नहीं चलाता हूँ क्योंकि यह चैनल चोटा है लिखो दो बटापांस पांच बटादर और आपसन में दिखाद रहा हूं ठीक है चला अफसर लिखो आपसन लिखो पहला वो भीन दो करता पांच होगी या पांच बटा दो होगी या फिर उस भिन का मान पांच बटा तीन या तीन बटा पांच हो सकता है इसमें से क्या हो सकता है आप लोग ट्राई करके देखो और बता मुझे किसी भिन्न के अंस को बीस परचात कम कर दिया जाए तथा हर को दस परचात बढ़ा दिया जाए तो भिन्न का मान जो है, वो 16 बटा 55 हो जाएगा, तो उस भिन्न का मान ग्याद कीजिए, सैम सुंदर पांडे बताओ जल्दी से, भाई कोसिस करना यार, चलो देखो, इसमें दिया तो गया नहीं है, इसमें दिया तो है नहीं, हम इसको कुछ ऐसे मानते हैं, कैसे, देखो उस भिन्न को हम मान लेते हैं, चुकि हमें यह भिन्न तो पता है नहीं, हम यहाँपर मानते हैं, माना, वो भिन्न, बराबर कितना है यह अक्स वटेवाई, हमने मान लिया की वो भिन्न क्या है, एक्स अपानवाई है, अब ध्यान से समझतेजाओ, आगे, करांज को बीस परतिस सो में से बीस कंम कर दिया जाए तो अगर हम इसको मान लेते हैं 100 मान लेते हैं किसको उप्य हर को हम हंडरेट मान के चलते हैं इसमें से आप वीश कम कर दिये और हर नीचे वाली गिंती को कहएरा कि 10% बढ़ा दिया जाए तो बच्चा क्या करोगे ये तुम्हारां इतना हो जाएंगा सिर्फ आंसि के लिए केवल आंसि के लिए इसको हमें क्या करना है 20% कम करना है इसलिए मैंने क्या किया सो में से 20 गटा के 100 से भाग कर दिया अब नीचे वाले के लिए देखो जो जोड़ना है जिसमें इसमें 10 जोड़के 100 से भाग करोगे तो 100 धन 10 बटे 100 ये कह रहा था इतना करने के बाद कह रहा है इस कमान 16 बटा 55 हो जाता है तो भिन कमान गयात कीजिए बहुत आसान है सिंपल साय कर लोगे आप लोग देखो ये हो जाएगा 80 अक्स क्यूं भाई ये घटे का बच्चा ये सब्ट्रेक होगा 80 हो जाएगा ये आपका बाहर बाहर का अंदर अंदर का गुड़ा होगा सौ से सौ कट जाएगा और ये हो जाएगा 110 वाई बराबर 16 बटा 55 ठीक है इसमें किसी को कोई जंजट नहीं ना चलो अब देखो ध्यान दो आप लोग इतना सभी को बात समझ में आई ना इसमें लेकिन करोगे क्या यार एकस और वाई के मान आपको फाइंड करने है ना चलो जल्दी करो भई हमें एकस और वाई निकालना या लग अलग तो हम क्या करेंगे एकस वाई को छोड़के इसको उधर भेग देंगे तो याक सपान वाई इकल यह 16 बटा 55 जैसे है वैसे ही रहेगा और इधर साइड यह आएंगे पूरे पूरे तो क्या हो जाएंगे बच्चा इधर यह गुड़ा में इधर आएंगे तो क्या होंगे भाग में हो जाएंगे यह पलट जाएंगे तो पलट जाएंगे आप लो चोग भीस कि पाउंचती कि एक पाउंचती और पांच से काटा 11 है इस similar यह तरह से यह जन簡 अगर आप देखो तहीं पे आपको मिल रहे होंगे पिनि यंहारा पचे 55-22 बटा पच्पन 35 इस तरह से आएगा ना इनको क्या और आगे भी हल किया जा सकता है क्या हल किया जा सकता है ना ग्यारा जिक्कम ग्यारा ग्यारा दुना बाइस आप कह सकते हो यक्स बटावाई बराबर दो बटा पांच इनको आगे कुछ भी नहीं किया जा सकता यानि वह बिन ने दो बटा पांच है हैंना कितना आसान कहा था बिन्न के अंसर को 20% कम कर दिया जाए, तद्धा हर को 10% बढ़ा दिया जाए, तो बिन्न का मान 16 बटा 55 हो जाता है, मतलब हमने क्या किया, पहले एक fraction, let's fraction each, x upon y, उसके बाद कहा था 20% कम कर दिया जा, मैंने क्या किया, बीस पर्चत इसमें से कम कर दिया दस पर्चत बढ़ा दिया सोला बटा पच्पन होता था मैंने ये कर दिया था आगे जाके एक्स वाई के जुमान है वो आगे और यह हो गया आपका अंसर है ना कितना सिंपल तो इसको लिख लो भाई इनको लिखना है देखो यह लाइब कल बता हूं जल्दी करो बस टाइम ओबर हो रहा है आपका जल्दी करो यार जल्दी करो होगे न चलो ठीक है बहतर है बहुत अच्छा है चलो इसको मिटा दे अब भाई दिपांसु यह कंपटीशन के लिए है यह सिर्फ कंपटीशन के लिए है तो इस पर कंपटीशन वाले बच्चे ही आएंगे अब इसको मिता दे हिए चलो अगला सवाल के लिए आप लोग रेडि हो जाओँ इस नंबर बताना है यह दिद्व भिन्नों का गुडनफल सोला बटा पच्पन है भाई मनीशा कुमारी समझ में आ रहा ना अगर कोई दिक्कत होगी तो बताईएगा कमेंट करके फटा-फट जो भी बच्चे लाइब है कुश्चन देखो नेक्स्ट कुश्चन क्या कहता है आज का पचा कुश्चन यदि दो भिन्नों का गुड़नफल 14 बटा 15 है जल्दी लिखो यदि दो भिन्नों का गुड़नफल 14 बटा 15 है आगे क्या कहता है तथा उनका भागफल 35 बटा 24 है तो इसमें बड़ी भिन्न बताईए चलिए ध्यान दीजिए तथा उनका भागफल यहां दिख रहा है गिन्हें इसके आगे लिख सकता हूँ ना चलो तथा उनका भागफल 35 बटा 24 है तो बड़ी भिन्न बताईए 35 बटा 24 है तो बड़ी भिन्न बताईए चलिए जब आप दीजिए आप लोग कोसिस करिए इसमें कौनसी हो सकती वो बड़ी भिन्न फटा फट बताओ बच्चे जल्दी करो बई करा यदि दो भिन्नों का गुणन फल और उनका भागफल दो चीजें दी गई है इसमें छोटी और बड़ी भिन्न के बारे में बात हो रही है देखो पहले तो आपको एक फ्रेक्शन मालूम होना चाहिए हमें फ्रेक्शन मालूम है नहीं तो पहले हम फ्रेक्शन कोई माने कि दो भिन्न के बारे में बात हो रही बच्चा यहां पर यहां पर सिर्फ एक ही बिन्न की बात नहीं है यहां पर दो भिन्न के बारे में बात हो रही है यानि कोई दो भिन्ने हमें माननी पड़ेंगी तभी काम बनेगा यह कुश्चन थोड़ा लाग है देखें मैं इनके आपसन नहीं दिखा रहा हूं लेकिन मैं question आगे करवाओंगा बाई बिद्यानंद जी गुपता जी समझ में आ रहा ना आ रहा ना समझ में चलो कमेंट करना अगर कोई दिक्कत होगी तो देखो इसमें हम मानेंगे माना पहली भिन यक्स बटा वाई तथा दूसरी भिन ए बटा वी है हमने दोनों भिन्नों को अलग-अलग मान लिया चुकि दो भिन्न के बारे में बात हो रही थी है ना आगे क्या कहता है उनका गुडनफल और भागफल अलग-अलग दिया गया है चलो कर लो भाईया कर लो बच्चा अब प्रसना अनुसार पहली सर्थ के अनुसार कहरा भिन्नों का गुडनफल चौदा बटा पंद्रा है यक्स बटा वाई गुड़ा ए बटा वी इक्वल चौदा बटा पंद्रा है यह पहली सर्थ हो गई समी करण एक बन गया कहरा कि उनका भागफल 35 बटा 24 है यक्स बटा वाई डिवाइड वाई ए बटा वी इक्वल यह 35 बटा 24 है कहने का मतलब आप बहुत ही प्यार से समझना यह पहली सर्थ थी गुडनफल वाला कर लिया दूसरी भागफल वाला हो गया इनको आप क्या करोगे भाग का चिन हटा होगे तो यह पलट जाएंगे एक्स बटा वाई गुड़ा यह बटा ए हो जाएंगे बराबर 35 बटा 24 यह समी करण 2 हो गया दोनों समी करण को आप हल करोगे इनका कल्कुलेशन करोगे तो इसमें से कोई मान आएगा चलो मुझे बतादो जो भी बच्चे कर सकते हैं जल्दी बताओ जल्दी बताओ इनके मान क्या आएंगे सोचो और बताओ समी करण एक और दो कर सकते हो ना चलो भाई जल्दी करो कह रहा कि उनमें से फिर बड़ी भिन्न का मान गयात कीजिए प्रिसर बर्मा जी बताओ जबाब दीजिए क्या हो सकता इसका अंसर फटा फट जल्दी से कोशिस करो बच्चे जल्दी जल्दी से सभी बच्चे ट्राई करेंगे चलो जल्दी करो हां बहुत ही सिंपल है ये ओके समीकरण एक और समीकरण दो से कर लो चलो आगे अब देखो समझो ये दोनों क्वशन हो गए अब लिखो समीकरण एक और समीकरण दो का गुड़ा करने पर दोनों का मल्टीपल कर लोगे आ जाएगा कि हाई आपर गुड़ा करने पर ही आएगा याद रखना लिखो दोनों समी करणों को गुड़ा करने पर समी करण जो आया उनको नहीं मिटाना बाकी चीजी मिटा दो यह दोनों एक्वचान है लिखो समी करण एक गुड़ा सामी करण 2 बराबर क्या हो जाएगा यह बच्चा X बटा Y इन्टू A बटा B इनका गुड़ा करोगे LHS का LHS में कर लो LHS का LHS में कर लो तो इधर साइड का यह X बटा Y और यह B बटा A हो जाएंगे यह 14 बटा 15 35 बटा 24 हो जाएंगे चलो इसमें से आप लोग मुझे कलकुलेशन करके वैलू फाइंड करके बताओ जल्दी करो चलो बच्चा जल्दी करो भाई ओके गुड़ एंड रेड़ी देखो बच्चा A से A कट गया B से B कट गया X का Y का Y का Y का Y का Y हो जाएगा इक्वल यह 14, 24, 5 से काट तो 5 से 35 पांतिया पंदरा 2 से काटो 2 से 14 2 से यह 12 हो गया यह 49 हो गया यह 36 हो गया देखो बच्चा यह वर्ग है इसको Y है याद रखना ठीक है? क्या है इसको Y है यहां से यक्स अपान Y फाइंड करोगे तो साथ बटा छे आएगा यानि आप कह सकते हो यक्स बटा वाई का मान कितना आया? साथ बटा छे आया है ना? अब यक्स बटा वाई कर जो मान आया है उसको किसी एक समीकरण में रख दो हो गया यानि आप कह सकते हो पहली बिन साथ बटे 6 हो गई है ना पहली बिन कितनी हो गई साथ बटे छे इसको मिटा दे रहा हूं मैं इसी पर ध्यान देना आगे करना आप लोगा चलो यह हो गए आपके मान क्या यक्स बटावाई के मान आ गए जो बच्चे इसको नहीं लिखे था वो पीछे करके लिख ले अब चलो भई इक्स बटाव आई कामान कमें समी करने में यक्स बटावाई कमान समी करने में रखो इस समी करने क्में के कह राता दोनें का गूडा पना एक्स बटावाई गूड़े बटाव बे बराबर्न स Eddy Isna बटाचा रख दो आप ये लो चौदा बटा पंदरह को एवर टवी फाइंड करोगे चौदा बटा पंदरह ये गुड़ा से उधर भाग में जाएंगे पलट जाएंगे ये आ जाएंगे दो कितना आएगा चार बटा पांच आएगा ना हल करके बताओ साथ एक पम साथ साथ दोन चौदा तीन दोन च्छे तीन पचे पंदरह ये चार बटा पांच एकमान 4 बटा 5 और बच्चा आपका जो श्री ए बटा बी कमान 4 बटा 5 और एकस बटा वाई कमान 7 बटा 6 आया ये दोनों भिर्ने हैं इनको लिख लो जल्दी करो ऐसे ये बहुत आसान नहीं है लेकिन आगर इनको आप कोसिस करोगे सिस्टम से करोगे तो आने लगेंगे सब्सक्राइब को सब्सक्राइब करें और पढ़ते रहें हमारी कोसिस होगी ये क्लास और बड़ी होंगी कुष्टन हम आपको अलग माध्यम से टेकनोलाजी के माध्यम से ऐसे नहीं होगा बिल्कुल एच्टी क्वाल्टी में देखेगा टेंसर लेना कैमरा आपका आचवा हुआ का कैमरा का आचुका है कैनन का कोई दिक्कत आपको नहीं होने माली है हमने पूरी भरपूर दिखेगा है आपको कोई दिखर नहीं होगी这 당 साब नियुंद कर and āन का यह क्योगा लागों को बहुत भटीया का रें लेकिन अभी हम इसे शुरू नहीं करने अभी सीख रहे हैं तो भाई क्वाल्टी वाली कोई समस्या नहीं रहेगी दिखेगा हां सब कुछ होगा टैंसर ने लेना